आपका यूट्यूब चैनल खबर आप तक आज दोस्तों हम बताएंगे आपको पूरु प्रद्धानमंत्री और भारत रत्न अटल ब्यारी वाजपेजी के जीवन से जुड़े हुए एक बहुती रोचक्स किस्से के बारे में दोस्तों अटल ब्यारी वाजपेजी जितने अच्छे राजनेता थे जितने अच्छे कवी थे जितने अच्छे प्रद्धानमंत्री थे उससे कहीं गुणा ज़ादा आच्छे वो इनसान थे आज उनके एक इस किस्से से हम आपको पूरा बताएंगे कि कितने सहज, सरल और सुन्दर व्यक्तित्व के धनी थे वो आज इस किस्से को आप सुनने के बाद उनका आधर आपके मन में और बढ़ जाएगा दोस्तों बात कर रहे हैं आज से लगबग 26 साल पे ले की यानि की सन 1902 के, 1902 का एक वाक्या है भाजपा आगरा के एक नेता है डुक्टर श्याम सुन्दर अगरवाल जी उनके अनुसार 1902 में आगरा में विदान सबा चुना हो रहे थे उसके लिए अटल ब्यारी वाजपे जी की एक जन सबा आयोजित की गई थी उस जन सबा में दिल्ली से 9 पत्रकारों को लेकर के पहुँचने की जिम्मेदारी श्याम सुन्दर जी अगरवाल को दी गई उन्होंने इस काम को किया, सारे पत्रकार दिल्ली से आगरा पहुँच गए उसके बाद जब जन सबा समाप्त हुई और प्लेन से ही उन सारे पत्रकारों को अटल जी के साथ दिल्ली आना था सारे पत्रकार प्लेन में सवार हो गए और अटल जी भी बेठे उसके बाद प्लेन के पाइलेट ने कहा कि इस प्लेन का वजन जादा हो गया है किसी एक विक्ति को उतरना पड़ेगा तो इतनी बाद सुनकर कि अटल जी खुद उस प्लेन से उतरने लगे जब लोगों ने पूछा सर आप यह क्या कर रहे हैं तो उन्होंने बोला कि बाईया यह जो नो लोग आये हैं वो तो अपने महमान है इनसे कहा गया था कि वापिस आते वक्त प्लेन से दिल्ली आना है अब इनको उतरेंगे तो इनका मन दुखी होगा इसलिए मैं खुद उतर जाता है उसके बाद उन सारे मोजूद लोगों ने कहा नई सर हम तो स्याम सुंदर अगलवाजी के साथ सडक मारक से दिल्ली चले जाएंगे आप आराम से इसमें बेट जाएगे यह कहने के बाद प्लेन के पाइलेट ने एक दूसरा तरीका निकाला उन्होंने क्रू मेंबर्स को बुला करके प्लेन का सो लिटर इधन कम कर दिया जिससे वजन बराबर हो गया और उसके बाद सारे मेंबर प्लेन से ही दिल लिया लेकिन उनकी सहस्ता सरलता इतनी थी कि वो किसी भी वेक्ति को दुख नहीं पहुचाना चाते थे और हमारी फेमिली से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज लाल बटन दबाईए पास में गंटी का छोटा सा बेल आइकन उसको दबाईए हमारे फेमिली का मेंबर बनिए और देखते रहे हमारा यूट्यूब चैनल खबर आप तक धन्यवाद